कहानी की शुरुवात में हमें ये बताया जाता है कि क्रिमिनल्स कोई सोसाइटी में रहने का कोई राइट नहीं है और ऐसे लोगों के रहने के लिए एक जगा बना दी जाती है जो कि एक काफी बड़ा रिगिस्तानी लाका था और जो लोग बगावत करते हैं यानि उन लोगों का नाम होता है बैड बैचर्स उनकी पहचान के लिए उन्हें सेपैसिफिक नमबर्स दे दिये जाते हैं उस एरिया में दो ग्रूप्स होते हैं एक होता है नॉर्मल इंसानों का ग्रूप और दूसरा होता है कैनिबल्स का ग्रूप पिर हम देखते हैं कि कुछ पुलिस ओफिसर्स एक लड़की को यहाँ पर लेकर आते हैं और यहाँ पर हम यह जान पाते हैं कि उस एरिया में अल्मोस्ट 5,000 से ज्यादा लोगों को लाकर छोड़ा होता है वो लोग वहाँ से भाग ना पाएं इसलिए उनके लिए स्टील नेट की एक वाल लगाई होती है वहाँ पर जिस लड़की को भी वहाँ पर लाया गया था उसका नाम था आरलिन वो लड़की आगे बढ़ती है तो वहाँ पर वो एक बोर्ड देखती है जिस पर लिखा था कि बोर्ड के बाद जो एरिया है वो अमेरिका के अंडर नहीं है कुछ दूर आने के बाद आर्लिन को एक कार दिकाई देती है, जोकि खराब थी रेस्ट करने के लिए आर्लिन कुछ टाइम के लिए उस कार में बैठ जाती है लेकिन उसे ये पता नहीं चल पाता कि कोई उसकी तरफ आ रहा है और वो आरलिन का हाथ काटने लगती है हाथ के साथ साथ वो आरलिन का एक पैर भी काट देती है लंच बनाने के लिए क्योंकि वो ग्रूप था कैनिबल का डैजर्ट पर कुछ खाने को नहीं मिलता इसलिए लोग कैनिबल्स बन जाते हैं जबकि दूसरे ग्रूप के लोग कमफर्ट में रहते थे जो कोई भी डैजर्ट में आता था ये कैनिबल्स उसे पकड़ लेते थे और उसे अपना खाना बना लेते थे और ये कैनिबल्स खुद को बिलकुल फिट रखते थे अपनी हेल्थ का काफी खयाल रखते थे वहाँ पर बहुत सारे लोगों को इन्होंने प्रीजनर्स बनाया होता है जिनकी हाथ पाउं भी काटे गए थे कैनिबल्स को जब भूक मैसूस होती है तो वो इनसानों को पकड़ लेते हैं उनकी बॉडी का कोई भी पाट काट कर उसे खा लेते हैं और अब तो आरलिन भी उनकी विक्टिम बन चुकी थी वो समझ चुकी थी कि वो इन कैनिबल्स का खाना बनने वाली है और अगर वो जिन्दर रहना चाहती है तो उसे यहां से भागना होगा लेकिन वहां से भागना काफी मुश्किल था क्योंकि उसका एक हाथ और पाउं कटे हुए थे और तो और उसे चेंज से भी बांता गया था लेकिन आरलिन को एक आइडिया आता है वो अपनी पूरी बॉड़ी पर अपना वेस्ट मेटेरियल लगा लेती है नेक्स टे एक कैनिबल लेड़ी आरलिन को चेक करने के लिए आती है तो वो देखती है कि आरलिन वेस्ट मेटेरियल में लटपत है ये देखतर वो कैनिबल लेड़ी उसे अजाद कर देती है और आरलिन को क्लीन करने के लिए खेंच कर अपने साथ ले जाती है फिर वो लेड़ी पानी लेने जाती है इसी दुरान आरलीन मौके का फाइदा उठा कर एक रोड चुपा लेती है जब वो लेड़ी आरलीन को क्लीन कर रही होती है तो आरलीन उसी रोड से उस पर स्टैप करती है जिससे वो कैनिबल लेड़ी गिर जाती है फिर आरलिन उस पर बार बार स्टैब करती है और कैनिबल लेडी की मौत हो जाती है फिर आरलिन क्रॉलिंग करते हुए वहाँ से भागने लगती है आगे जाकर उसे एक स्केटिंग बोर्ड मिलता है जिसके जरी वहाँ से भाग सकती थी वो डेजर्ट काफी बड़ा होता है औ उसे भूक और प्यास लगने लगती है शिदत वाली जिसकी वज़े से आर्लिन पे होश हो जाती है वहीं पर एक आदमी था जो के अकेला रहता था यानि ना तो वह कमफर्ट गुरूप का था और ना ही कैनेवल था वह बुढ़ा था जिसकी वज़े से वह अभी तक कैनेवल क शिकार नहीं बना था ये आदमी आरलिन को एक कैरेज में मिठाकर काफी दूर तक ले जाता है और आरलिन को कमफर्ट तक पहुंचा देता है जहां कमफर्ट के बाकी लोग रहते थे आरलिन को वहांपर ड्रॉप करके वहां से चला जाता है फिर हमें 5 मंच बात का सेंग दि वाइफ और बैड़ी के साथ रहता थाुसिर से अपने इसे उसे इसे उसे मार्यार करने के लिए उस लड़की की बॉड़ी के टुकड़े तुकड़े कर देता है वो फैमिली रात का खाना खाती है। Next day हम देखते हैं कि Rise and say क्योंकि व है और पाउं को कहोंकर काफीृ कीछ अच्शनीनुट ecc कमफर्ट से निकनने का एक दूसरा रास्ता भी होता है। और वो दूसरे रास्ते को ही यूज करके वहां से निकलती है। मियामी मैन की वाइफ गर का कुछ समान लेने का सोचती है। इसलिए वो अपनी बेटी को भी साथ ले जाती है। दोनों माँ बेटी पुराने समान में से जरूरी समान ढूंड रही होती है। लेकिन आरलेन कुछ दूरी से उन्हें देख लेती है। और वो उन लोगों के पास जाती है। आरलेन को जब ये बात पता चलती है कि वो दोनों कैनेबल है तो वो डिसीन लेती है उन्हें मार डालने का। मियामे की वाईव उसे कहती है कि प्लीज हमें जाने दो हमने तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ा है। मगर आरलेन उसकी एक नहीं सुनती बलकि वो कहती है कि मैंने भी तुम जैसे कैनेबल लोगों से अपने जान की भीक मांगी थी। लेकिन उनको मुझ पर तरस नहीं आया बलकि उन्होंने मेरा एक हाथ ही काट दिया। ये कहते ही आरलेन मियामे की वाईव को शूट करके मार डालती है। मियामे की वाईव जब मर जाती है तो उसकी बेटी को कुछ समझ नहीं आता कि आखिर मेरी मदर को क्या हो गया है। वाइफ और बेटी अभी तक घर नहीं आये थे इसलिए उसको फिकर हो रही थी मियामी में उन दोनों को डूड़ने के लिए निकल पड़ता है वो उसी जगापर जाप पहुंचता है जहां पर पुराना समान पड़ा हुआ था वो देखता है कि उसकी वाइफ की टट बोड़ी को कवे खा रहे हैं और उसकी बेटी भी लापता थी उसका कुछ भी पता नहीं चल पा रहा था कि वो कहां आ गई सड़न मियामी की नजर उस अकेले आदमी पर जाती है जो कि पुराने समान के पास खड़ा हुआ कुछ टून रहा होता है मियामी उस आदमी को अपनी बेटी का स्केच दिखाता है और ये पूछता है कि कि आपने इसे कहीं पर देखा है वो आदमी मियामी को कहता है कि ठीक है मैं तुम्हारी बेटी कहां पर है लेकिन उसके लिए एक शर्त है और वो ये कि तुम मेरा भी सेम ऐसा स्केच बनाओ अब क्योंके मियामी के पास और कोई आप्शन नहीं होता इसलिए वो उस आदमी का भी स्केच बना देता है फिर वो आदमी मियामी को एक लू देता है वो उसकी बेटी के स्केच पर लिख देता है Find Comfort ये उस तरफ इशारत था यानि उसकी बेटी Comfort में है रात को अरलेन उस बची को एक कलब में लेकर जाती है जहां पर Comfort Area का सबसे ज़्यदा रिचाद में होता है जिसका नाम होता है The Dream ड्रीम को सब लोग वहाँ पर अपना हीरो समझते थे क्योंकि वो अकेला ही पूरे Comfort में ड्रग स्प्लाई करता था अजीब बात ये थी कि उस ड्रग में किसम का मैजिक था और जो आदमी उस ड्रग को लेता था वो अलगी दुनिया में खो जाता था उसका माइंड अलगी डरेक्शन में चलने लगता था ऐसा फिल होता है कि जैसे इनसान ड्रीम में आ गया है इसलिए तो उस आदमी का नाम ड्रीम होता है और तो ओर ड्रीम कमफर्ट का मेयर भी था पार्टी में ड्रीम सब को ड्रग देता है उस वक्त आर्लिन भी एक ड्रग ले लेती है इसी दुरान मियामी की बेटी का रैबिट उसके हाथ से चूड़ जाता है और वो उसे लेने जाती है इसी कोशिश में वो बच्ची आर्लिन से काफी दूर चले जाती है वो बच्ची ड्रीम के पास पहुंच जाती है और वो उसे अपने साथ ले जाता है आर्लिन उस बच्ची को डूणने लगती है लेकिन अब आर्लिन पर भी उस ड्रग का असर होने लगता है उसे ऐसा लग रहा था कि वो ड्रीम में आ गई है और उसे अपने आस पास सब कुछ खुबसूरत नजराने लगता है आरलीन उस बच्ची को ढूंटते हुए कमफर्ट से बाहिर ही आ जाती है आरलीन का माइंड किसी और ही डारेक्शन में चला गया था और उसे ये भी पता नहीं चल पाता कि मियामी उसकी पास ही खड़ा हुआ है नेक्स मॉर्निंग जब आरलीन को होश आता है तो वो देखती है कि वो कमफर्ट से काफी दूर है और मियामी में उसकी खड़ा हुआ था और उसके हाथ में वो चीज होती है जिसके बगएर आरलीन चल नहीं सकती थी यानि उसका आर्टिफेशल पाउं मियामी उसे एपनी बेटी का स्केच दिखाते हुई पूछता है कि क्या तुमने इसे देखा है जिस पर आरलीन कहती है कि नहीं मैंने इसे नहीं देखा यानि यहां पर वो जूट बोल देती है किसी भी कैनिबल को कमफर्ट में आने की अजासत नहीं थी अगर कोई कैनिबल कमफर्ट के पास आ भी जाता है तो उसे शूट कर दिया जाता है इसलिए मियामी आरलीन से एक देल करता है वो कहता है कि मैं तुम्हें छोड़ दूँगा लेकिन उसके बदले कमफर्ट एरिया से ढूंड कर मेरी बेटी को लेकर आओ और वो उसे वार्ण भी करता है कि अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो मैं तुम्हें किसी भी सुरफ ढूंड लूँगा और तुम्हें मार डालूँगा आरलीन इस डेल पर एगरी हो जाती है फिर ये दोनों कमफर्ट के लिए चल पड़ते है आगे जाकर उन्हें एक कैनिबल आदमी मिलता है इसलिए मियामी उसकी बात पर एगरी हो जाता है और वो अरलिन को उस कैनिबल को सौफ देता है फिर वो आदमी अरलिन को ले कर वहां से जाने लगता है तब ही मियामी उसकी तरफ एक नाइफ पहंकता है जो सीधा आकर उस आदमी को लगता है मियामी उस आदमी का सारा समान खुद रख लेता है और उस आदमी का एक हाथ भी काट कर अपने पास रख लेता है फिर वो दोनों अपनी मनजिल यानी कमफर्ट के लिए आगे बढ़ते हैं लेकिन रास्ते में ही तुफान आ जाता है वहाँ पर और हर तरफ रेत ही रेत चा जाती है इसलिए थोड़ी दिर के लिए इनी स्टे करना पड़ता है ये दोनों वहीं पर टेंट लगा कर अपना टाइम गुजारते हैं तुफान रुकते रुकते राथ हो जाती है इसलिए मियामी उस आदमी की कटे हुए हाथ को निकालता है डिनर बनाने के लिए आरलिन मियामी से पूछते है कि तुम कैनिबल यानि बैट बैचर्स कैसे बने वो कहता है कि जब मैं 16 साल का था तो एक बोर्ट के जरीए अमेरिका आ गया अब क्यूंकि मैं अमेरिका में अनेथोराइस्ट परसन था इसी वज़े से मुझे बैट बैच बना कर यहाँ भेज दिया गया उन दोनों के साथ ही बहुत बुरा हुआ था इसलिए वो दोनों एक दूसरे के काफी करीब आ चुके थे लेकिन तभी कोई मियामी को गोली मार कर उसे इंजर्ट कर देता है तभी वहाँ पर एक स्ट्रेंजर आ जाता है जो अरलिन को कहता है कि वो उसके साथ चले यहां पर अर्लिन सोचती है कि क्या मुझे मियामी के साथ रुकना चाहिए या फिर उस आदमी के साथ चले जाना चाहिए लेकिन लास्ट में वो उस आदमी के साथ जाने कोई प्रैफर करती है वो कमफर्ट का आदमी था, इसलिए वो उस आदमे के साथ कमफर्ट एरिया में आ जाती है लिकिन कमफर्ट में आने के बाद उसे अच्छा फिल नहीं हो रहा था कमफर्ट में आकर वो खुश नहीं थी वो उस टाइम को याद कर रही थी जब मियामी ने उसकी जान बचाई उसका खयाल रखा जो टाइम उन्होंने साथ कुज़ा था आरलिन उसे बड़ा मिस कर रही थी क्योंकि वो मियामी को लाइक करने लग गई थी पास जाकर चेक करने पर वो देखता है कि वहाँ पर मियामी भी होषपढ़ा हुआ है वो मियामी की मदद करता है वो एक कवा पकड़ता है और मियामी को खिलाता है ताकि उसे थोड़ी ताकत मिले दूसरी तरफ अरलिन मियामी की नौट बुक देख रही होती है जिसमें different types के sketches बने हुए थे उन sketches में एक sketch मियामी की बेटी का भी था कुछ ladies ड्रेम के घर से बाहर आ रही है वही पर एक लेडी के साथ मियामी की बेटी भी होती है यहाँ पर हम यह जान पाते हैं कि असल में ड्रेम ने मियामी की बेटी को adopt कर लिया था क्योंकि उसके कोई उलाद नहीं थी अब finally अर्लिन को पता चल जाता है कि आखिर मियामी की बेटी कहां पर है लेकिन वो सोचती है कि मैं उस बच्ची को कपे भी वापिस नहीं ला सकूंगी क्योंकि ड्रेम बहुत powerful है उसके पास सारी authority है और वो ऐसा नहीं होने देगा उसे एक idea आता है और वो dream के palace पे चाती है palace में बहुत सारी औरतें drugs बना रही थी dream वहां आ कर बताता है कि आज वो जो कुछ भी है इस drug की वज़े से है अर्लिन कहती है कि मैं भी इन औरतों की तरह इस palace में काम करना चाती हूँ जिस पर ड्रीम इस बात पर राजी हो जाता है एक लेड़ी अर्लिन को एक रूम में ले जाती है जहां पर अर्लिन वाश रूम का बहाना बना कर चुपके से अपने नकली पाउ में से गर निका लेती है वो उस लड़की को गन पॉइंट पर लाकर प्रीजनर बना लेती है वो ड्रीम को कहती है कि अगर तुम बच्ची को छोड़ दोगे तो मैं इस लेड़ी को छोड़ दूगी वो लेड़ी ड्रीम की वाइफ थी इसलिए ड्रीम को उसकी बात माननी पड़ती है अरलिन वो लेड़ी और वो बच्ची तीनों एक कैरिज में बैटकर वहाँ से जाने लगते हैं कमफर्ट एरिया से बाहर आने की बात अरलिन उस लेड़ी को छोड़ देती है और जाने देती है पिर अरलिन और वो बच्ची डैजर्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं आगे जाकर उन्हें मियामी मैन भी मिल जाता है जो के उस अकेले आदमी की हेल्प की वज़े से काफी बैटर हो गया था अरलिन उस बच्ची को मियामी मैन के हवाले कर देती है और वो मियामी को कहती है कि प्लीज मुझे भी तुम अपने साथ ले चलो मियामी उसे कहता है कि ऐसा नहीं हो सकता वो उसे काफी समझाने की कोशिश करता है वो कहता है कि हमारे दुनिया में तुम्हारे लिए मौत किसी और कुछ नहीं है क्योंकि हम कैनिबल है और तुम किसी ना किसी दिन कैनिबल का खाना बन सकती हो इसलिए तुम्हारे लिए बेतर है कि तुम अपने ग्रूप यानी कमफर्ट में चली जाओ अरलिन कहती है कि नहीं मैं वापिस नहीं जाओंगी वो कहती है कि मुझे इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि तुम कैनेबल हो मुझे बस तुम्हारा साथ चाहिए मैं तुम्हारी साथ रहना चाहती हूँ कि मैं तुम्हें लाइक करती हूँ मियामी की बेटी उसे कहती है कि मुझे भूक लगी है और मैंने नूडल्स खाने है ना कि गोश्ट खाना है अब वहाँ पर तो नूडल्स मिल नहीं सकते थे इसलिए मियामी में उसके खरगोश को मार डालता है और वो ही उसे खिला देता है वो लोग हैपी लाइफ गुजारने लगते हैं और यहीं पर ये मुवी एंड हो जाती है थैंक यू फर वाची